सो nexon cng फिलहाल मेरे साथ में, और इसका जो है ना आज माइलेज टेस्ट करूंगा कि सीएनजी में क्या माइलेज देती है 1.2 इस टर्बो इंजन के साथ में। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख लो, जो सीएनजी का बटन है इस पे मैं क्लिक करूंगा तो ये सीएनजी में लगेगी ही नहीं और गाड़ी जो है यहाँ पे स्टार्ट भी है, क्योंकि इसका जो सीएनजी लेवल है वो बिल्कुल जीरो हो चुका है। और अब हम देखने वाले हैं कि इसको फुल कराएंगे, उसके बाद चलाएंगे एंड कितने किलोमीटर चलती है वो चीज़ अपन देखेंगे एंड then क्या माइलेज के नंबर्स आते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए फुल कराते हैं टैंक को और देखते हैं फिर कितने किलोमीटर ये गाड़ी चलती है। इसके दौरान एसी ऑन रहेगा, उसी के साथ इस गाड़ी को जो मैं हंड्रेड परसेंट जो है सीएनजी पे ही चलाऊंगा। उससे पहले ट्रिप वगैरह मैं आपको दिखा देता हूँ स्टेयरिंग को अलाइन करके। एंड यहाँ पे आप लोग देखना अभी, ये देखो हम डिस्टेंस 113 किलोमीटर जो अभी लास्ट टैंक में मैंने चलाई, ठीक है, वो प्रॉपर लाइक प्रेशर नहीं था तो फुल हुआ नहीं था। अभी आप लोग देखना, इसको मैं कर लेता हूँ बिल्कुल रीसेट कर दिया भैया रीसेट। और अभी जो है ना ये जो चीज़ है इसको भी अपन रीसेट कर लेते हैं, डन। अब आपको डाउट नहीं रहेगा कि यार मैंने पेट्रोल में तो नहीं चलाई है बीच में कहीं, तो वो चीज़ भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले अपन चलते हैं और फुल करा लेते हैं अपनी गाड़ी के टैंक को। तो फिलहाल जो है ना मैंने स्टार्ट करा दी है मशीन और लेट्स सी कितनी क्या यहाँ पे आएगी। अभी स्टार्ट करेंगे, ये देखो स्टार्ट हो चुकी है। अब भाई आराम से जो है ना इसके अंदर वैसे तो सात से आठ किलो आनी चाहिए, बट प्रेशर के ऊपर डिपेंड करता है कि प्रेशर कितना है। सो यहाँ पे जो है ना सिर्फ सात किलो आई है एग्जैक्ट seven point zero zero one. तो भाई सब डिपेंड करता है ये प्रेशर पे। तो फिलहाल जो है सात किलो ही आई है और इसी को अपन खर्च करेंगे। अब देखते हैं सात किलो में कितने किलोमीटर चलेगी। सभी आपको दिखा देता हूँ भाई फुल टैंक अपना हुआ कि नहीं हुआ। लेट्स सी, यहाँ पे जो है दिखा देगा फुल टैंक हुआ होगा, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने फुल कराया तो एक डंडा कम दिखा रहा था। सो अभी ये देखना आप, इसमें जो है ना लाइक फुल बिल्कुल फुल एग्जैक्ट फुल नहीं दिखा रहा, वैसे तो ऑलमोस्ट फुल के आसपास ही है। सो, यहाँ पे मैंने ट्रिप वगैरह सब रीसेट कर ली थी, आपको दिखा दूँ अगेन। ये देखो ट्रिप वगैरह जो ना सब अपन ने रीसेट कर ली थी जीरो जीरो, एंड यहाँ पे ये वाला जो रेशियो है ये भी अपन ने जीरो कर लिया था। तो अभी देखना ये है कि अपन कैसी कंडीशन में जो है गाड़ी को चलाते हैं। सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, कितने किलोमीटर कहाँ चलाए, कैसे चलाए, एंड देन अपन बताएंगे कि माइलेज क्या निकली। सो भाई फिलहाल जो है ना मैं रेवाड़ी में हूँ और थोड़ा बहुत ट्रैफिक है, बहुत ज़्यादा कोई ट्रैफिक नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोग देखो अराउंड अराउंड 1.8 किलोमीटर में चला चुका हूँ और यहाँ पे लगभग तीन चार किलोमीटर और चलेंगे अपन ट्रैफिक में ही। उसके बाद एक प्लेन लाइक जो है स्टेट हाईवे आ जाएगा। बहुत तगड़ा हाईवे नहीं है बट हाँ स्टिल ठीक है, वहाँ पे उतना ट्रैफिक नहीं होता। तभी जो ना ऐसे सिंगल रोड पे चलना पड़ रहा है और स्पीड वही पचास साठ पचास साठ, क्योंकि यहाँ पे ओवरटेक भी नहीं कर सकते और सिंगल रोड है। बाकी यहाँ पे देख लो दस किलोमीटर अपन ने गाड़ी चला दी है फोर्टीन मिनट्स में और फिलहाल जो है सीएनजी का भी एक डंडा गिर चुका है। सो अभी भी जो है ऐसे सिंगल रोड पे ही चल रहा हूँ मैं, और बीच में जो है ना मैंने ब्रेक ले लिया था, मैं लाइक रुक गया था अपने गाँव। सो अभी जो है अगेन मैंने कंटिन्यू किया है और किलोमीटर्स आप देख लो अगेन लगभग 35 किलोमीटर के आसपास मैं चल चुका हूँ और 44 मिनट्स में अपन चले और 90 100 के आसपास जो है मैं क्रूज कर रहा हूँ। सो, इस स्पीड में जो है ना अपन रात में चल सकते हैं, दिन में तो वही है ना ट्रैफिक वगैरह, तो रोड वैसे ही है सिंगल बट ट्रैफिक नहीं है इस साइड में। अब मैं डायरेक्ट गुड़गांव जा रहा हूँ और किलोमीटर्स में आपको दिखा देता हूँ कि कितने किलोमीटर मेरे को और चलना है। क्या ये गाड़ी मेरे को उन किलोमीटर्स या फिर मेरी डेस्टिनेशन पे पहुंचा पाएगी मेरे को, वो चीज़ मेरे को चेक करनी है। ये देख लो आप लोग, अभी भी लगभग 80 किलोमीटर मेरे को और चलना है और 80 किलोमीटर और इस गाड़ी ने खींच दिया ना तो ये समझ लो जो सीएनजी है ना ऑलमोस्ट एंड हो जाएगी वहाँ पे। तो 120 के आसपास तो देखो आराम से चलनी चाहिए, तब जाके ये 18 के आसपास जो है माइलेज देगी। सो लेट्स सी कितनी और चलती है। बाकी मज़ा आ रहा है यार गाड़ी चलाने में सीरियसली। नेक्सॉन का जो है ना ड्राइव रिव्यू मैं अलग से लेके आऊँगा, बट इसमें भी कुछ एक चीज़ें आपको बता देता हूँ। जो लाइट वगैरह है ना वो डिसेंट है, बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है, बट या आप रात में मैनेज कर सकते हो। बस सिंगल रोड पे जो है दिक्कत आती है, जहाँ पे सामने से जब हाई बीम टिकती है ना तो आपको कुछ भी नहीं दिखेगा, ऐसी सिचुएशन आ जाती है कई बार। बाकी आप रोड पे जो है लाइट वगैरह देख ही सकते हो, और गड्ढों वगैरह में से यदि मैं गाड़ी स्पीड में भी निकाल रहा हूँ ना तो ये देखो गाड़ी इतनी कंफर्टेबल है ना कि पता भी नहीं चलता अंदर कि भैया इतने बड़े गड्ढे से गाड़ी निकली है। तो सस्पेंशन वाइज ये एसयूवी जो है ना, नाम की एसयूवी नहीं है, ये काम की एसयूवी है। सो दैट्स वाई जो नेक्सॉन है ना वो इतने बढ़िया नंबर्स जो है अचीव करती है सेल्स में। तभी कुछ लास्ट 10 किलोमीटर से जो मैं हाईवे पे चल रहा हूँ, ये हाईवे भी लाइक ऐसे गाँव के बीच से जा रहा है, तो यहाँ पे बार बार ब्रेकर वगैरह और ये सब आ रहा है। तो अभी जो किलोमीटर रीडिंग है ना वो आप लोग देख लो। अगेन यहाँ पे 60 किलोमीटर चल चुका हूँ एक घंटा सात मिनट में। स्पीड जो है वही 80 90 80 90 के आसपास जो हम चल रहे हैं, तो अच्छी खासी जो है स्पीड मेंटेन कर रखी है। ऐसा नहीं है कि भाई बहुत ज़्यादा स्लो चल रहे हैं। अगेन अब ये स्टेट हाईवे है, सो अपन नेशनल हाईवे पे चढ़ जाएंगे एन एच एट पे। सो उस पर भी जो है अपन चलेंगे, फिर रिमेनिंग जो है उसी पे चलेंगे। सो जितना भी रफ एरिया था ना, या फिर बोलो कि जो रूरल एरिया जो था, वो सारा अपन ने कवर कर ही लिया है इन 50 से 60 किलोमीटर में। अभी जो किलोमीटर है वो निकलेंगे सारे हाई मेन हाईवे पे। अब देखते हैं वहाँ पे कैसा जाम मिलता है। ट्रैफिक जो है कुछ दिखा तो नहीं रहा है मैप में, सो वो अब डिपेंड करेगा आगे रियल टाइम ट्रैफिक पे। लगभग 83 किलोमीटर चल चुके हैं, 83.9, और 1 आवर 31 मिनट्स में मैंने कंप्लीट कर लिया। मतलब 90 मिनट्स में मैंने लगभग 84 किलोमीटर कवर किए हैं। सो स्पीड का अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हो कि क्या स्पीड रही होगी। आराम से 80-90 की स्पीड जो है मैंने मेंटेन की है। उसके बाद अभी जो मैप बता रहा है वो 33 किलोमीटर्स और अभी लेफ्ट है। और यहाँ पे थोड़ा ट्रैफिक अपने को मिल गया था, ये पंच गाँव का जो है ना ये चौक हाईवे पे ही, यहाँ पे क्या है मिल ही जाता है भाई, ट्रैफिक थोड़ा बहुत रहता है। और पीछे बिलासपुर के आसपास थोड़ा बहुत मिला था, तो बहुत ज़्यादा कोई ट्रैफिक नहीं मिला, मतलब हाँ ठीक है, नॉर्मल जैसे अपन चलते हैं वैसे ही था।
बट मेनली लोग सर्च करेंगे ना कि यार ये सिटी में क्या माइलेज देती है, तो यस सिटी का भी माइलेज टेस्ट अपन करने वाले हैं। सो, नीचे जो है कमेंट जिस हिसाब से आप लोग करोगे, यदि आपको चाहिए सिटी का तो नीचे कमेंट करके बता देना। सो ऑलमोस्ट हंड्रेड किलोमीटर हम चल चुके हैं और अभी जो है ना लास्ट बार ही बचा है सीएनजी का एंड फिर रिजर्व में लग जाएगी। और द्वारका एक्सप्रेस पे मैं यहाँ पे चढ़ चुका हूँ, तो अभी ये समझ लेना कि ट्रैफिक जीरो रहेगा बिल्कुल और गाड़ी बस फ्री फ्लो चलती रहेगी। 130 किलोमीटर कंप्लीट हो चुके हैं, टू आवर्स में हमने ऑलमोस्ट कर दिए और सीएनजी जो है बिल्कुल लो पे जा चुकी है, बट फिनिश जो है नहीं हुई है। अभी भी मेरे को लगता है 10 से 15 किलोमीटर खींच सकती है और 140 के आसपास जब जाएगी ना ये तो समझ जाना कि 20 की माइलेज तो हमने निकाल ली है। अभी 10 किलोमीटर के बाद जो हमारी 20 की माइलेज तो पक्की हो ही जाएगी। और भाई जिस हिसाब से मैं चला रहा हूँ ना, मतलब मैं 120 130 तक भी लेके गया हूँ जब रोड खाली मिला था तो, बट ये जो है ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। और जितना मैं, मेरे को बताया थी मैं डेढ़ सौ किलोमीटर भी इसको चला रहा हूँ ना एक टैंक में सात किलो में, तो आप लोग यदि जो मतलब प्यार से चलाते हैं अस्सी नब्बे बस, इससे ज़्यादा नहीं चलाते, वो लोग आराम से 170 180 तक भी इसको चला सकते हैं। तो लो जी फाइनली जो है ना ख़त्म हो चुकी है C N G one forty eight point seven kilometre चली है टू आवर ट्वेंटी वन मिनट्स में। अब स्पीड मैंने इसलिए ज़्यादा रखी थी ताकि आप लोगों को आइडिया ये लग जाए कि यदि आप लोग चार लोगों के साथ चल रहे हो एटी नाइन्टी तो अब तो भी जो आपको ये माइलेज मिल सकती है। यहाँ पे जो ख़त्म हो चुकी है सीएनजी और ये जरा सा डंडा बच रहा है बट वो फिनिश ही है। अब यहाँ से मैं सीएनजी पे शिफ्ट करता हूँ ना तो ये देखो सीएनजी पे शिफ्ट ही नहीं हो रही है, शिफ्ट होगी ही नहीं। ये देखो एक बार लाइट आती है फिर चली जाती है, लाइक बहुत ज़्यादा जब प्रेस करते हैं ना तो वो लाइट आती है और चली जाती है, तो कुछ इस तरीके से हो रहा है। बट ये सीएनजी पे नहीं लग रही और सीएनजी इसकी फिनिश हो चुकी है। अब क्या माइलेज निकाली है वो मैं आपको बता देता हूँ। 148.7 किलोमीटर चली है गाड़ी सात किलो सीएनजी में। भाई इक्कीस की माइलेज निकाल दी है और क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि ये टर्बो इंजन है। तो मेरे हिसाब से तो जो माइलेज है ना वो काफ़ी बढ़िया है और आप लोग यदि तीन चार लोगों के साथ में भी चल रहे हो ना तो भाई आप लोग इतनी माइलेज निकाल लोगे आराम से, क्योंकि मैंने जो ना लास्ट के कुछ किलोमीटर्स क्या मतलब 30 से 40 किलोमीटर जो है ना ऐसे हाई स्पीड में निकाल दिया, लाइक हंड्रेड वन ट्वेंटी, हंड्रेड वन ट्वेंटी, वो इसलिए ताकि अपने को जो ना एक बेस्ट माइलेज जो है मिल पाए। जब आप हर कंडीशन में चलते हो तो आप ये लगा सकते हो कि हाँ थोड़ा बहुत ट्रैफिक में भी आप चल रहे हो तो, तो भी जो आपको ये माइलेज मिलेगी मिलेगी। तो 20 की तो भैया देखो मिलेगी, 17 से और 20 के बीच में आपको मिलेगी ही मिलेगी। बाकी दिवाली की कैसी तैयारियां चल रही है भाई वो भी कमेंट बॉक्स में बताना यार। यही था कुछ आज की वीडियो में, कोई भी डाउट सब तो कमेंट कर लेना। हैप्पी दिवाली भाई सभी को एडवांस में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.